लगता है फिर से चुनावाया है नेवाइदों का बहावाया है वही जनता है और नेता भी वही है फिर लुभाने के खातिर कुछ नया उपाय आया है चंद दिनों के खातिर नेता सभी के बेटे बनेंगे गरी भी खत्म करेंगे आरक्षन सबको दिया जाएगा जाती और धर् भुला कर सभी वोट देंगे आज ऐसा इसलिए कह रहे हैं हम क्योंकि सभी राजनेतिक पार्टिय जोरो शोरो से चुनाव के परचाब परसार में जुट गई है इसके साथ बिजेपी में चुनावी मोड में नजर आ रही है सरकार रिपीट करने के लिए कॉंग्रेस की मुफ् ना कर रही है तो बिजेपी एक एक सीट की मार्किंग कर उसके समीकरण अपने पक्ष में करने में जुटी हुई है और इसी के साथ ही प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार के खिलाफ बिजेपी ने राजदानी जयापूर में हल्ला बोला लेकिन इस प्रदेशन के दोरान कई ऐस चाद्यक्स गोविन सिंग डोटासरा ने बिजेपी के प्रदेशन को फ्लोप शो बताते हुए कहा कि 25,000 बुलाये थे और 25,000 भी नहीं आये प्रदेशन में वसुंद्रा राज्ये और सतीस पूनिया का मोजूत नहीं रहना ये साबिट करता है कि इनके मतवेद ही नहीं आये बताते हैं आपको पूरा मामला क्या है नमस्कार आप देख रहे हैं नवतेश टीवी और मैं आपके साथ जोती रागव बीजेपी पर कॉंग्रेस ने साधा निशाना मोदी का चहरा भी पढ़ गया फीका बीजेपी सत्ता में आने को है तयार सरकार के खिलाफ बीजेपी का प्रदर्शन प्रदर्शन में नहीं पहुँचे सतीश फूनिया वसुंद्रा राजे बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष अपने ही नेताओं के खिलाफ लगा रहे आरोप हमने कहा था जैसे लोग आए वाटर कैनन से वैसा पानी छोड़ देना दरसल बीजेपी का यह प्रदर्शन जैपुर जिले के कार्यकरताओं को लेकर था इसमें जैपुर के सभी सांसर्द विधायक विधान सबा प्रतियाशियों को मुझूद रहना था इसके तैयारिया भी लंबे समय से चल रही थी लेकिन प्रदेशन के दोराद उपनेटा प्रतीपक शतीज पूनिया और कूर्व मुख्य मंतिरि वसंद्रा राजियें प्रदेशन में शामिब नहीं हुए प्रदेश की कंग्रे सरकार के खिलाफ बिजेपी ने ज्ययापुर में हला बोला दरसल सतीस पूनिया महाजन संपरक अभियान के तहत उत्तर प्रदेश की चार लोग सभा सीटों के दोरे कर रहे हैं इसके साथ ही विपक्षी कॉंग्रेस प्रदेशा अध्यक्स गोविन सिंग डोटास्रा ने बिजेपी के प्रदेशन को फ्लोप शोब बताते वे कहा कि 25,000 तो बुलाए थे लेकिन 2500 भी नहीं आए विजेपी की सभा में कुर्चिया खाली पड़ी थी इस प्रदेशन में वसंदर राजर सतीस पूनिया का मौजूद रहना ये साबित करता है कि इनके मतवेद ही नहीं मनवेद भी है विजेपी किसी भी विरोध प्रदेशन में एक नहीं हो पाई है डोटासरा प्रदेश कोंग्रेस मुख्याले से मीडिया से पास्चित कर रहे थे विजेपी के 200 मुख्य मंतरी बताने के आरोव पर डोटासरा ने कहा कि वे कम बता रहे हैं हमारे यहां तो हर जिस कार्य करता ने सरकार बनाने में भूमी का निभाई वह मंतरी मुख्य मंतरी और प्रदेशा द्यक्षिता रही है विजेपी की तरह दो या तीन लोग ही सत्ता पर काविज नहीं होतें कॉंग्रेस में हर कार्य करता को मौका मिलता है डोटास्त्रा ने कहा विजेपी किसी भी विरोध प्रदेशन में एक नहीं हो बाई है प्रदेशन में जितने भी वक्ता उनमें एक भी नेता ओविसी का नहीं था OBC के हितेशी होने वाला रागलापने वाली BJP ने किसी OBC नेता को बोलने का मोका तक नहीं दिया राजेंदर राठोड भासन दे रहे थे जो 500 लोग भी नहीं थे इनकी दुरगती देखिए कारेकरताओं को भासन सुनाने के लिए कस्मे दिलाई जा रही थी BJP के नेताओं में इतने मतभेद हैं कि एक नहीं हो सकते डोटासरा ने कहा BJP के नेता एक जुट नहीं है मोदी जी के चहरे पर चुनाव लड़ रहे थे अब मोदी जी का चहरा भी फीका पड़ गया है मोदी के चहरे पर ने पंजाब जीत पाए ने करनाटक RSS ने भी कह दिया कि अब मोदी के भासनों या मन्तिपास से और मोदी के चहरे पर चुनाव नहीं लड़ा जा सकता BJP के परदेशन में वाटर कैनन से गंदा पानी छोड़ने के सवाल पर डोटासरा ने कहा हमने पुलिस प्रिसासन से कहा था कि जैसे लोग आए उन पर वैसा पानी छोड़ देना हम तो मीट कर रहे थे कि अच्छे लोग आएंगे अच्छा पानी छोड़ेंगे जोटासरा ने आगे कहा कि करनाटक की हार से बोखला कर BJP नेता गैर जिम्मेदाराना बयान दे रही है सरकार पर जूटे आरोप लगाने की कोशिश कर रही है और इस तरह से धमकी भी दे रही है कि हमारी सरकार आएगी तो देख लेंगे केवल ब्यूरोक्रेट ही नहीं इसे चुनाव में BJP जिन सीटों पर BJP खुद के नेताओं की बगावत के कारन हारी उन नेताओं को फिर से घर वापसी करा रही है लेकिन BJP को इन सब चीजों से कोई फरक नहीं पड़ता इन सबारोपों पर BJP ने पलटवार करते विए जवाब दिया है नेता प्रतिपक्ष राजेंदर राठोर से सवाल किया गया तुन्होंने कहा कि पूनिय संगठन के काम से बाहर है इसलिए प्रदेशन में शामिल नहीं हुए वही वसुंदर राजे को भी जारखन की चार सीटों की जिम्मेदारी दी गई है जिसके तहट राजे ने जारखन के देवघर जिले की आयोजित महाजन संपर का भियान की सभा को संभोधित किया है गोरतलब है कि विजेपी ने केंदर की मोधि सरकार के नो वर्ष पूरे होने पर अलग-अलग राज्यों की लोगसवा सीटों को कलस्ट्र में बाट कर अलग-अलग नेताओं को उनकी जिम्मेदारी सोपी है विजेपी का फोकस उन सीटों पर जादा है जहां पिछले दो से तीन चुनाओं में उसे हार का सामड़ा करना पड़ा और वह सत्ता से दूर रही इन सीटों पर पार्टी, कॉंग्रेस और बस्वा सईथ निर्दलियन नेताओं को पार्टी में शामिल करवा रही है कुछ नेताओं ने पिछले दिनों विजेपी की सद्धिश्यता ले ली है वहीं चुनाओं तक कई ओ नीता भाजवा का दामन थाम करते हैं खेर ये चुनाओं वी दोर तो अभी शुरू ही हुआ है नेताओं के जूटे वादे भी जनता सुनेगी और जनता खुद अपना नेता चुनेगी क्योंकि शायद अब जनता को समझ भी आ गया है कि उनको किस नेता को चुनना चाहिए ये फैस्ता तो जनता ही करेगी वहीं राजस्तान के सीम अशो गैलोट भी जैपुर में परचार की कमाद समाल रखी है गैलोट ने घर गर जाकर लोगों से कॉंग्रेस को वोट देने की अपील भी की है मीडिया से बाच्छीत में गैलोट ने एक बार फिर बिजेपी पर निशाना साधा और कहा इस बार केंडर में बिजेपी की सरकार नहीं बनेगी और यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा आगर किस के सरसाजेगर राजनिती का ताज और कौन होगा जनता का नेता तब तक रजस्तान में चुनावी माहुल बना रहेगा क्योंकि आपकी खबरों का भरोसिमन साथ ही है नवदेज टीवी